इस समय सुबह का ठीक आठ बज रहा है और आज तारीख है, देखिए लोड है 206 वाट। आज तारीख है 8 नवंबर 2021, नवंबर का महीना चल रहा है। बैटरी है 57 वोल्ट पॉइंट एट, बहुत तगड़ा, माने मैक्सिमम बैटरी 58 तक जाता है। सोलर से कितना आ रहा है ये देखिए, सोलर से आ रहा है 695 वाट, माने छः सात सौ वाट लगभग सोलर से मिल रहा है। मेंस हमारा बिल्कुल ऑफ है। और आइए आगे देखें बाहर का नज़ारा क्या है, धूप का क्या स्थिति है। हल्का धूप, बहुत तगड़ा धूप नहीं कहेंगे। सूरज का पोजीशन देख लीजिए कहाँ पे है। और धूप में कोई गर्मी नाम का चीज़ नहीं है। आठ बजे का धूप होगा कैसा, एकदम हल्का धूप है। अब जो सोचिए थोड़ा, लोड है मात्र, ये देखिए हमने दीपावली पे किस तरह से अनार को चलाया था, क्योंकि बच्चा लोग का बहुत डिमांड हो गया था कि पापा कुछ तो लाइए, कुछ तो लाइए, तो हमने एक पैकेट सिर्फ अनार ले आया, पाँच पीस और एक छोटा अनार, यही चलाया था, क्योंकि बच्चा लोग को बहुत ख़राब लग रहा था। मैंने कैसे ट्रे को, एक सेल्फ को बांध के अनार चलाया था। और ये देखिए जो अभी स्थिति है, फर्स्ट क्लास, मतलब कहिए कि अगर 700 वाट लोड हमको मिल रहा है और डिमांड जो है घर का मात्र अभी 200 वाट है। मैंने माता जी को बोला है कि भाई मोटर जब भी चलाइए, जाड़ा का समय है तो 9 बजे सुबह चला लीजिए, उस समय तक हमको लगता है कि 2000 वाट तक लोड हमको आ जाएगा सोलर से। तो 2000 अगर वाट आएगा, 1500 वाट मोटर लेगा, 200 वाट पे घर चल रहा है, तो मेरा काम चल जाएगा। और सुबह से ग्रिड ऑफ है, ऐसे भी मैंने लाइन कटा ही हुआ है, तो बड़ा अच्छा लगता है कि जब लाइन नहीं रहता है और उस समय घर का सब कुछ चलते रहता है, हेवी लोड जो कि कल तक नहीं चल पाता था, जनरली इन्वर्टर पे चलता था, तो उस समय बहुत अच्छा लगता है कि हेवी लोड भी चल रहा है, गवर्नमेंट का पावर नहीं है। और समझिए तो सोलर लगा लेने के बाद आपका बिजली का बिल जो है वो 70 परसेंट कम जाएगा, मिनिमम मान के चलिए 70 प्रतिशत कम जाएगा। और अगर रात में आप चाहते हैं कि हम सिर्फ लाइट्स पे निकाल दें, तब तो आपको ग्रिड का कोई ज़रूरत होगा भी नहीं, कभी नहीं होगा, क्योंकि हेवी डिस्चार्ज सर ये लेड एसिड बैटरी के लिए तो है नहीं, उसके लिए लिथियम आयन बैटरी में जाना पड़ेगा, जो कि अभी कॉस्टली है। लिथियम आयन बैटरी मान के चलिए कि अगर आप 48 वोल्ट का 200 एम्पियर लगाते हैं, यानी दो बैटरी लगाते हैं, तो डेढ़ लाख रुपया से भी ज़्यादा लग जाएगा सिर्फ बैटरी में, जो कि अभी वाइसफुल डिसीजन नहीं होगा। अभी थोड़ा सा समय दीजिए लिथियम आयन बैटरी को और थोड़ा डेवलप होने में, डेवलप इन दैट सेंस कि ज़्यादा से ज़्यादा प्लेयर आएँ इसमें और लिथियम बैटरी को बनाएं, तब सर ये ग्रिड जो है ना, ये ख़त्म हो जाएगा कहानी ग्रिड का घर के लिए। बिल्कुल सोलर लगाइए और ग्रिड की ज़रूरत नहीं, कोई टेंशन नहीं। अब आज का बिजली का बिल है वो पहले के बिजली के बिल में आसमान ज़मीन का अंतर है। रेट का बात नहीं कर रहा हूँ मैं, रेट तो चलिए जो है सो है अपने जगह पे। सबसे बड़ा बात है ये जो सर प्रीपेड मीटर आया है ना, ये समस्या का घर है, टेंशन का घर है। कई लोग एकदम मेंटली डिस्टर्ब हो गए हैं प्रीपेड मीटर से, क्योंकि वो हमेशा मोबाइल में मैसेज आते रहता है कि अब आपका इतना बैलेंस बचा, इतना बचा, गलती से अगर चार्ज आप नहीं किए तो फिर पाँच छः घंटा के लिए घर का बत्ती बंद। तो ये बहुत बड़ा बीमारी लोगों को हार्ट पेशेंट बना देगा प्रीपेड मीटर, जो कि होना नहीं चाहिए। अब चलिए जो है सो है अपने जगह पे। मैं रात नौ से दस डेली लाइव आता हूँ व्यापार की बात में, उस समय आप आइए, बिजनेस में आइए, सोलर के बिजनेस में आइए। मैंने सोलर उद्योग पे किताब भी लिखा है। सोलर के बिजनेस को कीजिए और अपनी आमदनी को खूब बढ़ाइए। लाइव में जुड़िए, तब तक के लिए अपना बिल्कुल ख्याल रखिए। नमस्कार, जय हिंद।